हेलो एवरीवन, तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं फिर क्लास टेंथ का Physics सब्जेक्ट मानव नेत्र, यानी कि चैप्टर नंबर जो होगा आप लोग देख लेंगे, चार चौथा होगा चैप्टर यानी तीसरा होगा। तो मानव नेत्र के बारे में पढ़ने वाले हैं हम लोग। तो ऑब्जेक्टिव मोस्ट इम्पोर्टेंट गेस किए हुआ क्वेश्चन हम लोग करेंगे जो एग्जाम 2023 के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट होगा। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शौक को कभी पाला नहीं जाता, कांच के खिलौनों को कभी उछाला नहीं जाता। शौक को कभी पाला नहीं जाता, कांच के खिलौनों को कभी उछाला नहीं जाता। मिल जाती है मंजिल कोशिश करने पर, हर बात को किस्मत पर टाला नहीं जाता। मिल जाती है मंजिल कोशिश करने पर, हर बात को किस्मत पर टाला नहीं जाता। तो दोस्तों, सभी बात को किस्मत पर टालते नहीं, कुछ मेहनत भी करते हैं, कुछ मेहनत नहीं। हमारा तो यही सजेशन रहेगा कि किस्मत को छोड़ दीजिए, किस्मत तो जुए में आजमाए जाते हैं। सिर्फ अपना जोश और लगन के साथ ईमानदारी पूर्वक अपना स्टडी को जारी रखिए, अध्ययन को जारी रखिए। तो आप लोग ईमानदारी पूर्वक पढ़ाई को पढ़ते रहिए, लगातार कंटिन्यूअस करते रहिए। डिमोटिवेट मोटिवेट तो होते रहते हैं, तो कोई बात नहीं, अपने आप को मोटिवेट रखने की कोशिश करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, किसी वस्तु का परावर्तित, किसी वस्तु का प्रतिवर्धित नेत्र के किस भाग पर बनता है? किसी वस्तु का प्रतिविध नेत्र किस भाग पर बनता है? तो क्वेश्चन नंबर वन का राइट आंसर बी होगा, रेटिना या दृष्टि पटल। रेटिना या दृष्टि पटल पर जो है सो किसी वस्तु का प्रतिबंधित नेत्र के किस भाग पर बनता है? तो रेटिना या दृष्टि पटल पर बनता है। यहाँ है दृष्टि पटल, आप लोग देख रहे होंगे, इसको कहते हैं दृष्टि पटल। तो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है, नेत्र के रेटिना पर किसी वस्तु का कैसा प्रतिबिंब प्रतिबिंब बनता है? नेत्र के रेटिना पर किसी वस्तु का कैसा प्रतिबिंब बनता है? तो क्वेश्चन नंबर दो का राइट आंसर सी होगा, वास्तविक बनता है, उल्टा तथा छोटा बनता है। किसी वस्तु से छोटा बनता है और वास्तविक बनता है तथा उल्टा रहता है। वास्तविक उल्टा तथा छोटा, वास्तविक उल्टा तथा छोटा। Option number C is the right answer होगा क्वेश्चन नंबर वन टू का। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं।
तो दोस्तों अगर ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने स्टडी ग्रुप में शेयर करके और अपने दोस्तों को जोड़ के इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन कॉल कर लीजिएगा, क्योंकि क्लास टेंथ से सभी सब्जेक्ट से संबंधित सभी कंटेंट प्रोवाइड कराया जाएगा और फ्री में नोट्स आप पा सकते हैं। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा लिंक दिया गया है सोशल मीडिया का, आप वहां से टेलीग्राम और Instagram मेरा और Facebook ज्वाइन कर सकते हैं। तो इसी नाम से adhyayan sagar by dk आप टेलीग्राम पर सर्च करेंगे तो मेरा टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा और Instagram पे आप इसी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है तो वहाँ से आप ज्वाइन और फॉलो कर सकते हैं। और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, और क्योंकि एक लाइक हमें मोटिवेट करता है अगला नेक्स्ट वीडियो लाने में। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है, सामान्य दृष्टि वाले युवा के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितनी होती है? यानी कि सामान्य दृष्टि वाले, यानी कि दृष्टि मतलब रहता है नज़र, यानी कि सामान्य नज़र वाले युवा के लिए, यानी कि सामान्य कोई भी चीज़ को देखने के लिए एकदम क्लियरली स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितनी होनी चाहिए, यानी कि least distance of distinct vision. तो क्वेश्चन नंबर थ्री का राइट आंसर जो होगा वो सी, पच्चीस सेंटीमीटर। पच्चीस सेंटीमीटर जो है सो सामान्य दृष्टि वाले युवा के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी होती है। देखिएगा आप लोग, बुक उठाइए और अपने आंख के सामने ले जाइए, ठीक है, और धीरे धीरे नज़दीक लाइएगा। जैसे ही 25 सेंटीमीटर से ज़्यादा नज़दीक होगा तो आपको धुंधला दिखाई देने लगेगा, थोड़ा सा सर जो है सो चकराने लगेगा, यानी कि दर्द करने लगेगा। फिर 25 सेंटीमीटर से जैसे ही दूर ले जाइएगा तो 25 सेंटीमीटर पर, पर आएगा तब तो साफ साफ दिखाई देगा। जब 25 सेंटीमीटर से जैसे जैसे ही नज़दीक लाइएगा बुक को अपने आँख की तरफ तो धुंधला दिखाई देने लगा। फिर आप उसी तरह पच-, पच्चीस सेंटीमीटर से काफ़ी दूर किसी वस्तु को ले जाइए तो आप मान के चले बहुत, यानी कि एक दो किलोमीटर की दूरी पर कोई भी चीज़ आप फ्रेश नहीं देख सकते, किसी को पहचान नहीं सकते। हाँ देख सकते हैं कि किसी आ रहा है कोई जा रहा है, लेकिन आप ये नहीं बता सकते कौन व्यक्ति है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है, सामान्य दृष्टि, सामान्य नेत्र अधिकतम कितनी दूरी की वस्तुओं को साफ-साफ देख सकता है? तो अभी हम पिछला क्वेश्चन में डिस्कस किए हैं, जो सामान्य दृष्टि की जो पावर है वो जो है तो 25 सेंटीमीटर वो देख सकता है, सॉरी अनंत तक, किसी वस्तु को अनंत तक तो देख सकता है साफ-साफ, लेकिन पहचान नहीं सकता, ठीक है। तो अनंत इसका राइट आंसर जो हो जाएगा अनंत तक सामान्य नेत्र अधिकतम कितनी दूरी तो वो अनंत तक देख सकता है, लेकिन उसको पहचान नहीं सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। नेक्स्ट है, आंख अपने लेंस की फोकस दूरी को बदलकर दूर या निकट की वस्तु को साफ साफ देख सकता है। आंख के इस गुण को कहते हैं। आंख अपने लेंस की फोकस दूरी को बदलकर दूर या निकट की वस्तुओं को साफ साफ देख सकता है। आंख के इस गुण को क्या कहते हैं? तो क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर जो होगा वो क्या होगा? तो क्वेश्चन नंबर फाइव का जो राइट आंसर होगा वो समंजन होगा। समंजन क्षमता option number B is the right answer होगा। चलिए आपको बता देते हैं समंजन क्षमता के बारे में क्या होता है। तो अभिनेत्र लेंस की वह क्षमता जिसके कारण वह अपनी फोकस दूरी को समायोजित कर लेता है उसे ही समंजन क्षमता कहते हैं। तथा अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी को, अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी एक निश्चित न्यूनतम सीमा से कम नहीं होती है। किसी वस्तु को आराम से सुस्पष्ट देखने के लिए आपको इसे अपने नेत्र से कम से कम 25 सेंटीमीटर, हम पिछला क्वेश्चन में डिस्कस किए हैं, अगर किसी वस्तु को देखना होगा तो आपको 25 सेंटीमीटर, 25 सेंटीमीटर आपको नज़दीक इसके लाना होगा। और जैसे ही 25 सेंटीमीटर से नज़दीक लाएंगे तो आपको धुंधला दिखाई देने लगेगा, सर चकराने लगेगा। और जैसे ही 25 सेंटीमीटर से दूर ले जाइएगा तो ये क्लियर आपको दिखाई देने लगेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, विभिन्न दूरियों की, विभिन्न दूरियों की वस्तुओं के प्रतिबिंब को फोकस करने के लिए आंख के लेंस की फोकस दूरी किसके द्वारा परिवर्तित होती है? विभिन्न दूरियों की वस्तुओं के प्रतिबिंब को फोकस करने के लिए आंख के लेंस की फोकस दूरी किसके द्वारा परिवर्तित होती है? तो ऑप्शन नंबर सिक्स का जो राइट आंसर होगा वो सी है, सिलियरी या पक्ष्माभी पेशियां। सिलियरी या पक्ष्माभी पेशियां जो हैं तो विभिन्न दूरियों की वस्तुओं के प्रतिबिंब को फोकस करने के लिए आंख के लेंस की फोकस दूरी जो है सो सिलियरी या पक्ष्माभी पेशियों के द्वारा परिवर्तित होती है। पहले इसके बारे में फैक्ट आप लोग को बता देते हैं। यह आँख एक प्रकार है, आँख का यह एक भाग है सिलियरी या पक्ष्माभी पेशियां। इसमें सिलियरी मांसपेशी जो लेंस के आकार को नियंत्रित करता है, यह लेंस के आकार को नियंत्रित करता है। ले ये देखिए यहाँ पर इमेज भी लगाए हुए हैं। तो सिलियरी देखिए कहाँ, ये हो गया आईब्रो यानी कि भौं इसको बोलते हैं, आई आईलिस मतलब इसको पलक को बोलते हैं आईलिस, और पीपुल, पीपुल बोलते हैं बउआ को, और उसके बाद स्केलेरा, स्केलेरा बोलते हैं व्हाइट वाला जो रहता है, और आयरिस बोलते हैं ये ब्लैक वाला को इसको, और आइरिस सिलियरी, आइरिस सिलियरी हमको जो है सो इसको बोलते हैं। यहाँ पर आता है, दिखाई नहीं देता है, लेकिन यहाँ पर ढका रहता है, उसको बोलते हैं आइरिस सिलियरी। चलिए नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट, नेत्र लेंस की फोकस दूरी कम हो जाने से कौन सा दृष्टि दोष होता है? यानी कि नेत्र लेंस की यानी कि आँख की जो है सो पावर घट जाने के बाद कौन सा रोग होता है? निकट दृष्टि दोष होता है, दूर दृष्टि दोष होता है, जरा दूर दृष्टि होता है, या इनमें से कोई नहीं होता है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट आंसर क्या होगा? तो क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट आंसर होगा ए, निकट दृष्टि दोष। देखिए निकट दृष्टि और दूर दृष्टि में काफ़ी स्टूडेंट कंफ्यूजिंग रहता है। निकट दृष्टि दोष दिया गया है इसमें, लेकिन इसमें क्या है कि नज़दीक का ही वस्तु दिखाई नहीं देगा लेकिन दूर का दिखाई देगा। ठीक है, चलिए इसके बारे में कुछ हम फैक्ट बता देते हैं तो आप लोग को क्लियर हो जाएगा। तो आप लोग सभी क्वेश्चन को ध्यानपूर्वक अटेम्प्ट किया कीजिए, क्योंकि सभी कन्फ्यूजन और सभी जो है आप लोग का समस्या दूर हो जाएगा। तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करके, अगर इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन कॉल कर लीजिएगा कि, कि सभी बुक इस चैनल के माध्यम से कवर कराया जाएगा। आप, आप और आप लोग को फिर इसमें फ्री नो, नोट जो है सो प्रोवाइड कराया जाएगा और फ्री एकदम। तो सिर्फ आप लोग को करना क्या है, सिर्फ दबा के लाइक करना है और ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग को शेयर करना है और अपने दोस्तों को इस चैनल के माध्यम पर जोड़ना है। बस इतना ही करना है आप लोग को। और जितना हुआ मैं आप लोग के हर प्रयास करता रहूँगा, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सभी के सभी कंटेंट प्रोवाइड कराएंगे आप लोग को। सिर्फ आप लोग को मेहनत और लगन से पढ़ना है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट आंसर ए है। तो चलिए इसके बारे में बता देते हैं। जिस नेत्र में, यानी कि नेत्र मतलब होता है आँख, आप लोग पता होगा, तो हमारा चैप्टर ही है मानव नेत्र। तो जिस नेत्र में निकट दृष्टि दोष होता है वह दूर स्थित वस्तुओं को स्पष्ट नहीं देख सकता है। ठीक है, निकट दृष्टि दोष देखिए इसमें दूर की वस्तु को नहीं देख सकते हैं लेकिन निकट की देख, देख सकते हैं। निकट दृष्टि दोष ऐसे लगता है कि नज़दीक की वस्तु को हम नहीं देख सकते हैं, लेकिन नहीं, इस उल्टा होता है। निकट दृष्टि दोष के मतलब जो कहता है वही नहीं होता है फिजिक्स में। मान लीजिए साइंस में जिस शब्द के आगे अ लग जाता है ना, मान लीजिए असामान्य, असामान्य मतलब यह नहीं के बराबर ये होता है, अ जो होता है वो नहीं के बराबर होता है। ठीक है, सामान्य मतलब होता है नॉर्मल, और ठीक है सामान्य है तो नॉर्मल है, असामान्य हो गया तो वो नहीं है, यानी कि निगेटिव हो गया। ठीक है, तो निकट दृष्टि दोष, निकट दृष्टि दोष के मतलब हो जाए देख पढ़ने से लग रहा है कि नज़दीक की वस्तु में दोष है, यानी कि हम नज़दीक की वस्तु को नहीं देख सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं, इसमें है ऐसा नज़दीक की वस्तु को हम देख सकते हैं जबकि दूर की वस्तु को नहीं देख सकते। आ, आ, वहीं पर देखें तो दूरदृष्टि दोष, दूरदृष्टि दोष इसमें क्या होता है कि इसमें दूर की वस्तु को हम देख सकते हैं जबकि नज़दीक की वस्तु को नहीं देख सकते। डिफरेंट होता है तो याद रखिएगा, और नहीं तो दो बार तीन बार वीडियो को देखिएगा याद हो जाएगा।
नहीं तो हम इस पर ट्रिक्स भी ला देंगे, आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो नेत्र की फोकस दूरी जो है सो कम से कम हो जाने से कौन सा दृष्टि दोष होता है? तो निकट दृष्टि दोष होता है। तो इसके बारे में बताते हैं, जिस नेत्र में निकट दृष्टि दोष होता है वह दूर स्थित वस्तुओं को स्पष्ट नहीं देख सकता है, यानी कि दूरदृष्टि है। तो इसमें जो है सो क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट आंसर क्या होगा? तो ए है निकट दृष्टि दोष। तो जिस नेत्र में निकट दृष्टि दोष होता है वह दूर स्थित वस्तुओं को स्पष्ट नहीं देख सकता, नहीं देख सकता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर हाँ सही है। तो इसका जो डिफिनेशन है सो हम बता दिए हैं शायद, नहीं तो देखिए option number A is the right answer है। तो इसमें है जो नज़दीक की वस्तु देख सकते हैं जबकि दूर की वस्तु नहीं देख सकते। दूर की वस्तु में दूर दृष्टि दोष में दूर की वस्तु देख सकते हैं, नज़दीक की वस्तु नहीं देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस दृष्टि दोष में किसी वस्तु को प्रतिबिंब रेटिना के पीछे बनता है? यानी कि किस दृष्टि दोष में, निकट दृष्टि दोष में रेटिना के पीछे बनता है, या दूर दृष्टि दोष में पीछे बनता है, या जरा दृष्टि, इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर एट का राइट आंसर बी होगा। दूरदृष्टि दोष में है जो किसी भी वस्तु का प्रतिबिंब, प्रतिबिंब मतलब होता है परछाई, ऐसे समझिए नॉर्मल भाषा में, आम आम बोलचाल की भाषा में परछाई। मान कर चलिए हम यहाँ पर खड़े हैं, हम यहाँ पर खड़े हैं, हम लोग यहाँ पर खड़े हैं, तो मान कर चलिए सूरज यहाँ पर है तो हम लोग का परछाई पीछे बनता है ना, वही है जो दूरदृष्टि दोष में जो है से किसी वस्तु का प्रतिबिंब जो बनता है, यानी कि आँख में प्रतिबिंब जो बनता है, परछाई जो बनता है वो पीछे बनता है, यानी कि दूरदृष्टि दोष में। तो ये कौन सा बीमारी कह रहा है? तो दूरदृष्टि दोष पूछ रहा है, जिसमें है कि ये दूरदृष्टि दोष, दूर की वस्तु को हम देख सकते हैं, नज़दीक की वस्तु इसमें नहीं देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। निकट दृष्टि दोष का उपचार किस प्रकार के लेंस द्वारा? अब मान लीजिए अगर निकट दृष्टि दोष किसी को हो ही गया, निकट की वस्तु देख सकता है जबकि दूर की वस्तु नहीं देख सकता है, तो अब इसका इलाज क्या है भाई, इसका समस्या कैसे समाधान होगा, क्या इसका इलाज है और कौन सा चश्मा पहनना पड़ेगा इसको? तो क्वेश्चन नंबर नाइन का जो राइट आंसर होगा वो बी है, अपसारी। अपसारी इसका राइट आंसर है। तो सेवन में दिया गया है जिस नेत्र में निकट दृष्टि दोष होता है वह दूर स्थित वस्तुओं को स्पष्ट नहीं देख सकता है। इस दोष को दूर करने के लिए जो अपसारी या अवतल लेंस यानी कि कॉन्केव लेंस का प्रयोग किया जाता है। तो निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए अपसारी भी बोल सकते हैं और नहीं तो इसको उत्तल लेंस भी बोल सकते हैं। तो ये उत्तल लेंस का चश्मा आप पहन सकते हैं, जिसके माध्यम से आपका निकट दृष्टि दोष का जो है सो उपचार यानी कि इलाज हो सकता है और ये दूर हो सकता है। तो आप उत्तल लेंस या अपसारी ऑप्शन दोनों में से किसी एक को दे सकता है, नहीं तो दोनों भी दे सकता है। तो अपसारी या उत्तल लेंस आप लोग याद रखेंगे, ठीक है। तो ऐसे याद रखिए औ नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन, दूरदृष्टि दोष वाली आंख साफ साफ देख सकती है। तो आप लोग क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिए सही, तो आप लोग तो आंसर मार चुके होंगे, इसका टिक कर चुके होंगे। दूरदृष्टि यानी कि निकट की दृष्टि में क्या होता है कि हम निकट की वस्तु को देख सकते हैं जबकि दूर की वस्तु को नहीं देख सकते हैं। और दूरदृष्टि दोष में क्या होगा, दूरदृष्टि दोष यानी कि जिसको यह इल्जाम लगा रहा है वही इसका आंसर होगा। तो दूरदृष्टि दोष में होगा क्या कि हम दूर की वस्तु को देख सकते हैं जबकि नज़दीक की वस्तु को नहीं देख सकते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो option number A is a दूर की वस्तुओं को। निकट दृष्टि दोष वाली आंख को साफ साफ देख सकती है तो दूर की वस्तु को देख सकती है जबकि निकट की वस्तुओं को नहीं देख सकती है। और इसका जो इलाज है यानी कि इस, इस दूरदृष्टि दोष का जो है उसको तो निकट दृष्टि दोष को हम लोग अपसारी या उत्तल ले, इस अवतल लेंस से उसका अथी समस्या जो है सो दूर कर सकते हैं, अवतल लेंस या उत्तल लेंस। जबकि हम दूरदृष्टि दोष को जो है सो उत्तल, उत्तल यानी कि कॉन्वेक्स लेंस या अभिसारी लेंस से है, यानी कि अभिसारी, अभिसारी या उत्तल लेंस के माध्यम से है जो इस दोष को हम दूर कर सकते हैं। और निकट दृष्टि दोष में क्या है कि उसमें हम अपसारी या अवतल लेंस से उसको समस्या को दूर कर सकते हैं, यानी कि उसका उपचार कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं इलेवन। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, दूरदृष्टि दोष का उपचार किस प्रकार के लेंस के माध्यम से किया जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा, तो निकट दृष्टि दोष में अपसारी, निकट दृष्टि दोष में अपसारी या अवतल लेंस से हम उपचार कर सकते हैं किसी समस्या को निकट दृष्टि दोष वाला में। जबकि दूरदृष्टि वाला में इसका उल्टा होता है, उत्तल लेंस चाहिए और अभिसारी लेंस चाहिए, यानी कि अभी के अभी चाहिए उत्तल लेंस या अभिसारी, ऐसे भी याद रख सकते हैं अभिसारी। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर जो होगा वो अभिसारी होगा, अभिसारी। तो इसका राइट आंसर अभिसारी होगा, और नहीं तो ये उत्तल होगा दूरदृष्टि दोष के लिए, निकट के लिए अपसारी होगा और नहीं तो अवतल होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट है, प्रिज्म से होकर गुजरने के बाद श्वेत प्रकाश विभिन्न वर्णों में यानी कि विभक्त हो जाता है, यानी कि प्रिज्म से गुजरने के बाद जो है सो विभिन्न रंग यानी कि अलग अलग रंग जो है सो विभक्त यानी कि बट जाता है। इस घटना को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का जो राइट आंसर होगा वो सी होगा, वर्ण विक्षेपण। वर्ण विक्षेपण हो जाता है यानी कि बट जाता है। तो चलिए वर्ण विक्षेपण के बारे में कुछ बता देते हैं आप लोग को फैक्ट, तो आप लोग याद रखिएगा क्योंकि सभी के सभी आप लोग का यहाँ से दो नंबर भी क्लियर हो सकता है। आप लोग मेरा बातों को ध्यान से सुनते होंगे। तो श्वेत प्रकाश के अपने विभिन्न अवयवों में विभाजन को प्रकाश का वर्ण विक्षेपण होता है, डिस्पर्सन ऑफ लाइट, जिसे विक्षेपण यानी कि प्रकाश का वर्ण विक्षेपण कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, question number thirty. Question number thirteen है, एक प्रिज्म कितने सतहों से घिरा होता है? एक प्रिज्म जो होता है सो कितने सतहों से घिरा होता है? तो आप लोग थ्योरी पढ़ रहे होंगे एंड इसके बाद जो है सो हम थ्योरी क्लास भी लाएंगे दो नंबर पाँच नंबर का। तो आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, बस इतना ही, और दबा के लाइक कीजिए, बस आप लोग को यही करना है, सिर्फ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और दोस्तों को जोड़िए। इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक कीजिए और कमेंट सेक्शन में बताइए वीडियो आप लोग को कैसा लगा। अगर अच्छा लगा तो एक अच्छा सा फीडबैक दीजिए और सजेस्ट भी कर सकते हैं किस टॉपिक पर किस वीडियो को लाया जाए, तो आप लोग जैसा कहेंगे वैसा होगा। तो आपका अपना यूट्यूब चैनल है adhyayan sagar by dk. तो एक प्रिज्म कितने सतहों से घिरा होता है? तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का जो राइट आंसर वो अभी होगा, पांच प्रिज्म से घिरा होता है, यानी कि एक प्रिज्म जो है सो स, कितने सतहों से यानी कि सरफेस से घिरा होता है? तो पांच सरफेस से घिरा होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं फोर्टीन। श्वेत श्वेत प्रकाश जब एक प्रिज्म से होकर गुजरता है तो जो वर्ण सबसे कम विचलित होता है, विचलित मतलब होता है बिखरना। श्वेत प्रकाश जब एक प्रिज्म से होकर गुजरता है तो जो वर्ण यानी कि रंग सबसे कम विचलित यानी कि कम बिखरता है, बिखरता मतलब होता है छितराना, समझ ऐसे किताबी भाषा में तो सभी समझा देता है, नॉर्मल भाषा में हम आम चोल आम बोलचाल की भाषा में समझाएंगे। तो विचलित मतलब होता है बिखरना, यानी कि इधर उधर छितरा गया, नहीं बोलते अरे छितरा गया लोग, तो उसी को तो इधर उधर छितरा जाना किसी रंग को क्या कहला, कौन सा कलर है जो छितरा जाता है इधर उधर। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का जो राइट आंसर होगा वो बी होगा, पीला कलर। पीला कलर इसका राइट आंसर होगा पीला कलर। पीला कलर इधर उधर छितरा जाता है। चलिए इसके बारे में पढ़ लेते हैं। लाल वर्ण को सु इसका राइट आंसर ये होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर एक बार देख लेते हैं दोस्तों। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का जो राइट आंसर होगा वो ए होगा, लाल।
क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर लाल होगा। तो चलिए इसके बारे में बताते, कुछ फैक्ट बता देते हैं, तो आप लोग सभी लाइन को ध्यानपूर्वक देखिए क्योंकि सभी अपने आप में एक आंसर है। तो लाल वर्ण को, लाल वर्ण जो है सो वर्ण भी, इसे रक्त वर्ण भी कहा जाता है, ठीक है। लाल वर्ण प्रकाश की सर्वाधिक लंबी तरंग दैर्ध्य वाली रोशनी या प्रकाश किरण को कहते हैं। लाल वर्ण को रक्त वर्ण भी कहा जाता है, ठीक है। लाल वर्ण प्रकाश की सर्वाधिक लंबी और तरंग दैर्ध्य वाली रोशनी या प्रकाश किरण को कहते हैं। इसका तरंग दैर्ध्य लगभग 625 से 740 एनएम, 740 एनएम होता है, एनएम यानी कि नैनोमीटर, नैनोमीटर होता है। और आवृत्ति जो होता है इसका 480 से 405 हर्ट्ज होता है। आवृत्ति इसका होता है, आवृत्ति चार सौ अस्सी, चार सौ अस्सी से 405 के लगभग होता है, 405 इसका आवृत्ति होता है। और हर्ट्ज होता है इसका 625, 625 से 740 एनएम नैनोमीटर। तो इसका जो आवृत्ति तरंग दैर्ध्य होता है वो 625 से 790 नैनोमीटर के बराबर होता है, और जबकि इसका जो आवृत्ति होता है 480 से 450 हर्ट्ज के बीच होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं 15। प्रकाश के किस वर्ण यानी कि रंग के, वर्ण मतलब होता है रंग, के लिए तरंग दैर्ध्य अधिकतम होता है। तो प्रकाश के किस वर्ण यानी रंग के लिए तरंग दैर्ध्य होता है सो अधिकतम होता है। तो क्वेश्चन नंबर 15 का जो राइट आंसर होगा वो सी होगा, लाल। तो पिछला क्वेश्चन में हम डिस्कस कर चुके हैं इसका आवृत्ति कितना होता है। तो इसका आवृत्ति 480 से 405 हर्ट्ज होता है, जबकि इसका तरंग दैर्ध्य की बात किया जाए, तरंग दैर्ध्य की बात किया जाए तो 625 से 790 एनएम यानी कि नैनोमीटर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्वेत प्रकाश की किरण जब किसी प्रिज्म से होकर गुजरती है तो वर्ण यानी रंग सबसे अधिक विचलित होता है, वह कौन सा है? जब श्वेत प्रकाश किसी प्रिज्म से होकर गुजरती है तो इनमें से कौन सा कलर है यानी कि कौन सा रंग है जो विचलित यानी बिखर जाता है यानी कि छितरा जाता है, जिसको हम लोग आम बोलचाल की भाषा में। तो इसका राइट आंसर सेक्शन का क्या होगा? तो बी, बैगनी। बैगनी जो है सो अधिक विचलित होता है, वह कौन सा है? तो बैगनी। इसके बारे में पढ़ते हैं। बैगनी रंग का नाम एक सब्जी बैंगन के नाम पर रखा गया है। अंग्रेजी में इसे वायलेट कलर कहते हैं। इसकी तरंग दैर्ध्य जो होता है, इसको तरंग दैर्ध्य, इसकी तरंग दैर्ध्य जो होता है सो 380 से 420 नैनोमीटर के बराबर होता है, 420 नैनोमीटर। और तो आप लोग को वीडियो अगर ये अच्छा लगा होगा तो आई होप ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा, तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, बस इतना ही हम बोलेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करके और अपने दोस्तों को इस चैनल के माध्यम से जोड़िए। और वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक कीजिए, क्योंकि एक लाइक हमें मोटिवेट करता है अगला नेक्स्ट वीडियो में लाने के लिए। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ नेक्स्ट टॉपिक में, नेक्स्ट वीडियो टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तो आज के लिए इतना है। थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।